हेलो स्टूदेंज कैसे हो मैं हूँ पासना एंड वेलकम यू और चैनल नीट फाउंडेशन फॉर क्लास नाइन तेंज तो आज मैं और आप लोगों के लिए मेटल्स और नौन मेटल्स के साथ आई हूं और मजा तब है जब आप मुझे सारे आंसर जो है वह कमेंट सेक्शन में डालते चाहिए और अपने आपको एंड में आज 10 मेरे दस में से आखिरकार सही कितने थे तो चलिए आईए फटा फट से मेरे आंसर बताने से पहले अपना कमेंट सेक्शन में आंसर जरूर बताईएगा और फिर देखोंगी मैं कि कितने मेरे बच्चों में से सबसे ज़्यादा सही जवाब किसके थे ज़्याद नगए तो लेट गो तो इस वेखियों आखिर से नौ आएग्या टाने सी यह कि इलेक्ट्राणिक पादिडिशन है टू आइने साइग पादिखिर्ट भू एंडार्ट्राणिक कंफिशन दी यहू कि डू आइंड आइडिक्ट्ट आइंड आंइड को मेंन येग भाई जल्दी जल्दी बताओ मुझे तीन एलिमेंट्स दियें वह उसने तीनों की इलेक्ट्रोनिक कॉंसीग्रेशन दियुए और पूछा कि इन तीनों में से कौन से दो जो हैं वो रियाक्ट करके आयने कंपाउंड बनाएंगे और उनका फॉर्मुला बताईए तो ओविसल जेड एंड वाय और विएटेड वॉवय फॉर्म आयनीक कंपाउंड هي विकूर सेयड टू एंड वं तो टूं एंड किसकी होती है कि वनतिवा तो ओटन मों सेस्ट है पिनलेक्ट्रोन आए जब जैशन में एक्ट्रों है है कितना है Aaa ask एक ये एक मिलक्ट्रyal है वो एक इलेक्ट्रोन अपना डुनेट करतेगा किसको जिसके आउटरमोस शेल में साथ इलेक्ट्रोन है तो आखिरकार यह एलिमेंट होता कौन सा है टू एल टू और वन वाला हाइड्रोजन हीलियम लीदियम ओवेसली जिसके अटॉमिक नंबर तीन होगा और अटॉमिक तोन अटॉमिक नंबर किसके है का है। हैड्रोजन हीलियम, लीदियम, बेलियम, बोरोन, कार्बन, नाइट्रोजन, आखिजन, सो नहीं लेलेह और यह मॉलिक्यूल और इह उन पनने वाले आउपनें ट्रॉमिक और यह से एलेट्ट्रॉन दी हैड्रोन, इसलोरीन एक आलें लीधियम फ्लोराइड का लीधियम फ्लोराइड बनने वाला है तो इसका मतलब किस टाइप का बन रहा है यह वाइज टाइप का मॉलिक्यूल ही बन रहा है कुछ नीचे पैरों में कुछ नुमेरिकल वेल्यू तो नहीं है कि अधियर मोल्टन क्लोराइड की लेक्ट्रॉलस करवा के ही अंकी एक्स्रक्शन करवा सकते हैं तो कमिंग अप तो दी नेक्स्ट वैशन विच फॉल्लिंग नॉन मेटल इस लॉस्ट्रेस बताओ यह आंसर नहीं दे रहे जल्दी बताओ घिव मी दी आंसर इन दी कमेंट सेक अच्छाइब करवाया था न यह आगया ना M.C.Q. में तो इस आयोधीन इस आयोधीन इस नॉन मेटल जो की लस्ट्रस होता है अग्स्ट्रेस एग्सांपल ओव एंफोटरिक ऑक्साइड आगया M.C.Q. में चिक्चिक्के करवाया था है एंफोटरिक ऑक्साइड है ना तो इस एकसांपल ऑफ एंफोटरिक ऑक्साइड यह य्यास यह राइट इस नूमिनियूँ ऑक्साइड वेरी बॉर पहलोट जाथ सर एंपिक ऑक्साईड वायसा नंसला में आपटर लुक्साइड हर खर गयर्या और अलुमिनियूं दोनों ही में तो यह बेसिक थो नोन BTL कॉ as a non-metal oxide carbon dioxide it is an acidic oxide so let's move on to the further sixth question the atomic number of an element X is 12 which inert gas is nearest to X to X kawang a magnesium magnesium atomic number 12 and obviously we all know our gun is nearest to magnesium clear है so the next question the process in which a carbonate ore is heated strongly in the absence of air to convert it into metal oxide is क्या क्याते है जिसमें carbonate ore को हम heat करते हैं तो उसको metal oxide में convert करने के लिए yes the correct answer is c calcination oxides of moderately reactive metals like zinc iron nickel tin copper etc are used by कैसे करते हैं हम इनकी reduction we all know give me the answer yes you are right carbon as a reducing agent बच्चों जिसे अभी theory clear नहीं है please go and see my theoretical videos जिनमें मैंने तूरी तूरी अच्छे से explain करी हुई है in thermite welding a mixture of this and this is ignited with a burning magnesium ribbon which produces molten iron metal as large amount of heat is evolved so it's iron 3 oxide and aluminium powder it's iron 2 oxide and aluminium powder it's iron 3 chloride and aluminium powder or iron 3 sulfide and aluminium powder so the correct answer is a iron 3 oxide and aluminium powder so coming up to the last question now galvanization is a method of protecting iron from rusting iron from rusting by coating with a thin layer of by coating with a thin layer of किसके साथ बताओ answer galvanization में किसके साथ किसकी layer के साथ हम code करते हैं iron go yes you are right it's zinc the correct answer is zinc so please let me know कि आपके कितने answers ठीक हुए 10 में से और अगर theoretical portion में अभी भी गड़बढ है तो do go and see my videos for proper अच्छे से समझना अगर आप चाहते हैं तो so thank you for watching this is all about today's mcqs bye bye